तो मेरे प्यारे प्यारे बच्चों, आप लोग जिसका वेट कर रहे थे ना, वो तो आ चुका है, क्योंकि अब तक लोगों के दिमाग में ये था कि सर बीएड कंप्लीट हो चुका है, सीटेट निकल चुका है, टेट निकल चुका है, लेकिन अभी वैकेंसी नहीं आ रही है। तो वो वैकेंसी भी आ गई है आपके पास। अब आपको तैयारी करने की ज़रूरत है, लेकिन तैयारी करने से पहले आपको उसका पैटर्न पता होना चाहिए, आपको syllabus पता होना चाहिए, इसके अलावा आपको क्राइटेरिया पता होना चाहिए कि या योग्यता पता होना चाहिए कि किस, आप कब एलिजिबल होंगे, ठीक है। तो eligibility भी आपको पता होनी चाहिए। तो चलिए आज की वीडियो में हम इसी की बात करेंगे। आज जो K V S T G T की वैकेंसी जो निकली है, टीजीटी के अलावा प्राइमरी की वैकेंसी निकली और पीजीटी की वैकेंसी निकली, तो ये आपके पास बहुत बड़ा चांस है और आप इसको ज़रूर इसको हासिल करिए, क्योंकि बार बार ये अवसर नहीं आता, ठीक है। बाकी आपने यूपी के लिए अगर अप्लाई किया है तो वो भी आप तैयारी करते रहिए, हालांकि आप केवीएस की तैयारी ये आपके लिए एक बहुत बड़ा अवसर हो सकता है। चलिए मैं बात करूंगा कि जो KVS TGT social science की जो वैकेंसी आई है उसमें सबसे ज़्यादा लोगों को डाउट है, और डाउट क्या है? डाउट है खासकर eligibility को लेके, और eligibility के साथ साथ चूँकि syllabus का पैटर्न पूरा चेंज हो चुका है तो उसमें भी लोगों को डाउट्स है। तो ये इस वीडियो में हम इसी चीज़ को आज क्लियर करेंगे, ठीक है। चलिए सबसे पहले बात करते हैं कि TGT social science की जो eligibility है वो क्या-क्या है, ठीक है। तो video को स्किप मत करिए, क्योंकि अगर आप स्किप करेंगे ना तो आप बहुत कुछ मिस करेंगे। मैं फिर कहता हूँ कि तैयारी करने से पहले आपको ये सारी चीज़ें पता होनी चाहिए, अदरवाइज़ आप तैयारी कर चुके हैं, मान लीजिए आप तैयारी कर रहे हैं, आप लगातार तैयारी कर रहे हैं, बाद में पता चलता है अरे यार मेरा ये तो है ही नहीं, मैं अब दे ही नहीं पाऊँगा, मैं एलिजिबल ही नहीं हूँ, तो आपकी मेहनत बेकार जाती है। तो उससे अच्छा अगर आप पहले कंफर्म हो जाइए, है ना, फिर आप उसी हिसाब से तैयारी करिए। तो चलिए शुरू करते हैं। तो सबसे पहले मैं eligibility की बात कर लेता हूँ। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं कि T G T S S T, ठीक है, T G T S S T के लिए आप कब एलिजिबल होंगे, तो ये यहाँ पे लिखा any two of the following. तो चलिए यहाँ पे मैं नीचे आता हूँ और फिर देखते हैं क्या क्या eligibility है। सबसे पहले देखिए, अगर आप s.st से अप्लाई कर रहे हैं, सोशल साइंस से अप्लाई कर रहे हैं, तो सबको पता होता है कि आपके पास चार ऑप्शन होते हैं, यानी जो s.st में आते हैं चार सब्जेक्ट आते हैं। तो एक होता है history, geography, economics and political science. तो ये जो चार सब्जेक्ट होते हैं, इन चारों सब्जेक्ट में दो सब्जेक्ट तो आपका होना ही होना चाहिए, है ना। दो सब्जेक्ट कोई भी हो, चाहे हिस्ट्री हो, ज्योग्राफी हो, इकोनॉमिक्स हो या पॉलिटी हो, इन चारों में से दो सब्जेक्ट, चाहे आप इकोनॉमिक्स पॉलिटी हो, चाहे ज्योग्राफी इकोनॉमिक्स हो, चाहे हिस्ट्री ज्योग्राफी हो, कोई भी दो सब्जेक्ट हो तो आप TGT s.st के लिए क्या होते हैं, एलिजिबल होते हैं। लेकिन यहाँ पे पूरा का पूरा सिस्टम ही चेंज कर दिया है। यहाँ देखिए क्या कह रहा है, यहाँ पे कह रहा है देखिए ग्रेजुएट आपका चारों में से तो एक होना चाहिए, दो तो है, लेकिन उसमें से एक आपका कंपलसरी आपके ग्रेजुएशन में होना चाहिए। अगर ये नहीं है तो आप एलिजिबल नहीं होंगे। जैसे आपका ग्रेजुएशन में हिस्ट्री या जियोग्राफी दोनों में से एक तो सब्जेक्ट होना ही चाहिए, अगर नहीं है तो आप एलिजिबल नहीं हैं। बात समझ आ रही है? जैसे आपका ग्रेजुएशन में दो सब्जेक्ट आपका कम्बिनेशन होना चाहिए, s.st में कम्बिनेशन कंपलसरी होता है। अब दो सब्जेक्ट के कम्बिनेशन में इन चारों सब्जेक्ट में से कोई भी होना चाहिए, लेकिन ये खासकर यूपी टीजीटी में होता है। लेकिन जो केवीएस के जो क्राइटेरिया निकाला है, इसकी जो कंडीशन रखी वो ये रखी है कि भैया चारों में से तो आपका एक दो सब्जेक्ट होना चाहिए, लेकिन उन दोनों में से एक सब्जेक्ट या तो आपकी हिस्ट्री होनी चाहिए या जियोग्राफी होनी चाहिए, या हिस्ट्री या जियोग्राफी दोनों में से कोई एक सब्जेक्ट आपका ग्रेजुएशन में होना चाहिए, अदरवाइज आप एप्लीकेबल नहीं हैं। बात समझ आ रही है? तो ये आपका पहला कंडीशन रख दिया s.st के लिए। अच्छा चलिए, ये तो सब्जेक्ट की बात हो गई, और बाकी अब अर्हता की बात कर लेते हैं कि योग्यता की बात कर लेते हैं। तो सबको पता है कि बीएड तो आपका कंपलसरी है। बीएड के अलावा अगर उसके समकक्ष आपने कोई डिग्री ले रखी है रिकॉग्नाइज यूनिवर्सिटी से तो आप एलिजिबल हैं, ठीक है। और फिर क्या कह रहा है, सबसे बड़ी बात दोस्तों जिसमें कई लगभग बहुत सारे कैंडिडेट बाहर हो जाएंगे, और वो है कि आपका सेंट्रल एलिजिबिलिटी टीचर eligibility यानी सीटेट, वो भी पेपर सेकंड का आपको पास होना कंपलसरी है। तो पेपर सेकंड मतलब यानी जो आप क्लास सिक्स से एट का जो आप पेपर देते थे ना, वही आपको पास होना कंपलसरी है, वो आपका पास होना चाहिए, ठीक है। तो अब देखिए दो कंडीशन तो ऐसा कर दिया जिसमें लगभग मुझे लगता है कि बहुत सारे कैंडिडेट आउट हो जाएंगे। एक तो ये जो सीटेट की कंपलसरी, सीटेट की यहाँ बाध्यता रख दिया है, सीटेट को कंपलसरी कर दिया। दूसरा जो यहाँ पे सब्जेक्ट का सब्जेक्ट, दो सब्जेक्ट में कोई एक सब्जेक्ट आपको यहाँ पे कंपलसरी कर दिया कि या तो हिस्ट्री या ज्योग्राफी, दोनों में से कोई एक होना चाहिए। चलिए बात समझ आ गई। अब उसके बाद यहाँ पे और तीसरा जो दिया है वो ये दिया है कि प्रोफियंसी, बात समझिएगा, proficiency in teaching in Hindi and English medium. आपको हिंदी और इंग्लिश मीडियम, इंग्लिश और हिंदी लैंग्वेज ये आपको पता होनी चाहिए। मतलब इसमें आपको आ, क्या होना चाहिए, आपको इसमें आ, कुशल होना पड़ेगा, ठीक है। यानी हिंदी और इंग्लिश की अच्छी खासी समझ आपको होनी चाहिए, तो आप अच्छे, आप इसके लिए एलिजिबल हैं। और यहीं से आपके क्वेश्चन भी आएंगे। तो ये तो हो गया eligibility की बात। अब कुछ लोग के दिमाग में आता है सर मेरा तो ग्रेजुएशन में एक सब्जेक्ट टीजीटी, मतलब मैंने मेरा केवल फाइनल में जो था वो ज्योग्राफी था और मेरे पास कोई सब्जेक्ट ही नहीं कम्बिनेशन के लिए मैंने सिंगल सर्टिफिकेट कोर्स जो है मुक्त विश्वविद्यालय जो होता है वहाँ से किया। तो बिल्कुल अगर वहाँ से आपने किया है, अपना कम्बिनेशन आपका बन गया है तो आप एलिजिबल हैं। लेकिन याद रखिएगा, मैं फिर कह रहा हूँ, दोनों में से चाहे आपका एक हिस्ट्री या ज्योग्राफी, दोनों में से कोई एक सब्जेक्ट जरूर होना चाहिए, या हिस्ट्री हो या ज्योग्राफी हो, उसके अलावा कोई भी हो सकता है, लेकिन हिस्ट्री ज्योग्राफी में से कोई एक सब्जेक्ट जरूर होना चाहिए। तो अब आप एलिजिबल की eligibility की बात तो मैंने कर ली, ठीक है, eligibility की बात कर ली। और सैलरी देखिए भाई, सैलरी देख के तो आपकी तैयारी जो है और ज़्यादा होना चाहिए, क्योंकि यहाँ पे सैलरी देखिए पैंतालीस हज़ार से कितना दिख रहा है, एक लाख बयालीस हज़ार चार सौ रुपये। तो ये आ, सबसे मतलब सैलरी काफ़ी अच्छी खासी दिख रही है। हाँ, eligibility की बात भी देखिए, यहाँ पे एज लिमिट है वो थर्टी फाइव ईयर्स है, यानी आपकी जो एज होनी चाहिए वो थर्टी फाइव से कम होनी चाहिए, या थर्टी फाइव तक, थर्टी फाइव से कम, थर्टी फाइव एज होनी चाहिए। इसके ऊपर अगर आप जाते हैं तो आप एलिजिबल नहीं हैं। जैसे कि आपने देखा होगा कि यूपी टीजीटी में आपका लगभग मांग लेता है साठ साल तक, है ना, तो आप एलिजिबल होते हैं। आप डालते जाते हैं डालते जाते हैं, किसी का बावन साल में हुआ, किसी का तिरपन साल में, तो ऐसे हुआ है। तो यहाँ पे लेकिन ऐसा नहीं, यहाँ पे पैंतीस साल तो आपकी होनी चाहिए, पैंतीस साल के ऊपर नहीं होनी चाहिए, तो फिर उसके बाद आप एलिजिबल हैं। चलिए यहाँ पे मैंने पूरे की पूरी eligibility की बात कर ली। अब मैं आपको सीधे ले चलता हूँ syllabus. syllabus जो कि बहुत ज़्यादा ज़रूरी है, और याद रखिएगा कि syllabus को ध्यान में रखते हुए हम अपनी तैयारी को आगे बढ़ाएंगे। चलिए, तो यहाँ पे आप देख सकते हैं scheme of exam for direct recruitment of trained graduate teacher, यानी टीजीटी। ठीक है, अब यहाँ पे इसकी हम बात कर लेते हैं। देखिए सबसे पहली चीज़ तो यहाँ पे आपको जानना होगा कि आपका जो एग्जाम होगा ना, रिटन एग्जाम, वो 180 मार्क्स का है, यानी 180 ऑब्जेक्टिव टाइप के मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन आपके एग्जाम में आएंगे, और हर क्वेश्चन आपका वन मार्क्स का होगा, हर क्वेश्चन आपका वन मार्क्स का होगा। और आपको मिलेंगे कितने, वन एट्टी मिनट्स। कितने मिलेंगे, वन एट्टी मिनट्स। इसका मतलब पूरे के पूरे आपको कितने मिनट मिलेंगे आप देखेंगे यहाँ पे, यानी तीन घंटे का समय है। ठीक है, 180 मिनट अगर दे रहा है, test, written test will be 180 minutes without any time limit for each part of individual. ठीक है, तो 180 मिनट यानी पूरे के पूरे तीन घंटे आपके पास समय है, तो समय तो काफ़ी ज़्यादा है। और यहाँ पे आप देख सकते हैं कि 180 मार्क यानी एक क्वेश्चन के लिए आपके पास एक मिनट का टाइम है। ठीक है, चलिए अब यहाँ पे नेचर ऑफ क्वेश्चन की बात कर लेते हैं। भाई क्वेश्चन किस टाइप के आएंगे, तो देखिए सबसे पहले ही बात करेंगे कि अगर मैं 180 नंबर है तो 180 नंबर को अगर मैं दो पार्ट्स में डिवाइड कर लूँ, मान लीजिए दो पार्ट्स में, तो पहले पार्ट्स में मान लीजिए 80 नंबर है, तो 80 नंबर तो आपको पता होना चाहिए, लगभग हर सब्जेक्ट की नॉलेज पता होनी चाहिए। बाकी जो 100 नंबर है ना, ये आपका जो स्पेसिफिक सब्जेक्ट है, जो आप सब्जेक्ट जो ग्रेजुएशन में है, वहाँ से आपको ये सारे क्वेश्चन देखने को मिलेंगे। हालांकि इसमें इंटरव्यू भी है, इस चीज़ को ध्यान दीजिएगा कि इंटरव्यू उसके बाद आपका होगा। तो यहाँ पे 80 और 100 के पार्ट में हमने डिवाइड कर दिया। अब 80 नंबर जो आएगा वो देखिए क्या क्या आएगा। सबसे पहले देखिए 20 मार्क्स का आपका, 20 मार्क्स में आपको एक जनरल इंग्लिश और जनरल हिंदी पता होनी चाहिए, बेसिक हिंदी बेसिक इंग्लिश की नॉलेज पता होनी चाहिए। दस दस नंबर का आएगा। अब इसमें क्या आता है भाई, इसमें देखिए सीधी सी बात है, जो इंग्लिश और हिंदी, जैसे इंग्लिश में आपको ग्रामर पता होना चाहिए, नाउन, प्रोनाउन, एडजेक्टिव, एडवर्ब, है ना, तो ये प्रीपोजिशन, कंजक्शन, ये सब पता होना चाहिए। इसके अलावा पंक्चुएशन पता होना चाहिए, आर्टिकल्स पता होना चाहिए, तो ये सारी चीज़ें आपको पता होना चाहिए। इसी तरह जनरल हिंदी की बात कर लेंगे, जो दस क्वेश्चन आएगा ना, दस क्वेश्चन में आपको ये भी सेम वही है कि संज्ञा, सर्वनाम, है ना, विशेषण, क्रिया विशेषण, ये सब पता होना चाहिए। और ये आपको विराम चिन्ह, ये सारी चीज़ें पता होना चाहिए, संधि वगैरह जो होता है ना।
चलिए, ये पार्ट वन में मतलब बीस मिनट आपका हो गया, जो आपकी प्रोफेशनल लैंग्वेज की बात किया था ना कि मतलब हिंदी और इंग्लिश में आपको जानकारी होनी चाहिए। अब पार्ट टू में जैसे जनरल अवेयर, देखिए जनरल अवेयर यानी करंट अफेयर आना चाहिए, रीजनिंग पता होना चाहिए और आपको कंप्यूटर की नॉलेज होनी चाहिए। तो इसको इसने बांट दिया बीस नंबर में। तो इस बीस नंबर में क्या क्या होगा, देखिए इसमें दस जो आपका जी एस आएगा, मतलब जो करंट अफेयर आएगा वो general awareness and current affair, तो ये आपका दस नंबर का आएगा। बाकी रीजनिंग और कंप्यूटर पाँच पाँच नंबर का ही हो जाता है। तो बीस बीस कितने नंबर हो गए, चालीस नंबर हो गए। फिर पेपर थर्ड की बात कर लेते हैं, मतलब इसको कई कैटेगरी में बांटा है। थर्ड में जो आएगा वो आपको edu on education and leadership skill, जैसे आपको बताया गया होगा पेडागोजी है ना, जैसे सीटेट में आता है पेडागोजी, तो उसमें शिक्षण कौशल, माइक्रो टीचिंग, यहाँ से बहुत सारे क्वेश्चन आते हैं। तो वही सेम क्वेश्चन है और आप देख सकते हैं कि इसको देख के आप तैयारी कीजिएगा कि अंडरस्टैंडिंग द लर्नर, तो ये आपका दस क्वेश्चन यहाँ से हो गया। अंडरस्टैंडिंग टीचिंग लर्निंग, ये पंद्रह क्वेश्चन हो गया। तो ऐसे ऐसे करके स्कूल ऑर्गेनाइजेशन लीडरशिप और प्रोस्पेक्टिव प्रॉस्पेक्टिव एजुकेशन, तो ये कुल मिला के चालीस क्वेश्चन यहाँ से हो गया। तो हमने देखा चालीस बीस साठ बीस अस्सी, चालीस बीस साठ बीस अस्सी, तो कुल मिला के अस्सी क्वेश्चन तो आपके यहाँ से हो गए, ठीक है, अस्सी क्वेश्चन यहाँ से आपके हो गए। तो अस्सी यहाँ से हो गए, बाकी बचा सौ, बाकी बचा सौ। देखिए यहाँ दिया है इस subject specific syllabus hundred marks. अब सौ नंबर का जो क्वेश्चन होगा वो सब्जेक्ट मतलब वो syllabus कहाँ कैसे कहाँ से आएगा, इसकी बात कर लेते हैं। देखिए syllabus बहुत ही, अगर थोड़ा सा आप देखेंगे सोचेंगे एकदम दिमाग से तो आपको लगेगा syllabus तो लंबा है ही, लेकिन syllabus बहुत टफ भी नहीं है, आसान है। अगर आप पहले से तैयारी बनाए हुए हैं, ऐसा है अगर आपकी आप, आप आपकी तैयारी शुरुआत से हो रही है तो आपके लिए थोड़ा टफ हो सकता है, आपको बहुत ज़्यादा मेहनत करने की ज़रूरत है। लेकिन अगर आप तैयारी में हैं तो फिर आपके लिए आसान हो सकता है। अब देखिए कैसे, जो लोग खासकर टीचिंग से जुड़े हुए हैं, जो लोग पढ़ा रहे हैं, उनके लिए तो बहुत ही आसान है। क्यों? क्योंकि पूरा का पूरा जो पढ़ा रहे हैं s.st में वही पूरा syllabus ही आ रहा है। तो चलिए मैं आपको सब्जेक्ट इस जो सब्जेक्ट से जहाँ से आपका आ रहा है क्वेश्चन वो मैं आपको बता देता हूँ, ठीक है। देखिए यहाँ पे आप देख सकते हैं कि अब जो syllabus for the post of TGT social science, जो सब्जेक्ट आपका है, ठीक है, बात समझिएगा, जो सब्जेक्ट है उस सब्जेक्ट में क्या-क्या syllabus है, जो आपका ग्रेजुएशन में सब्जेक्ट है वहाँ से क्या-क्या आएगा। तो देखिए यहाँ पे सबसे पहले देखिए मैं आपको बता देता हूँ इवेंट्स एंड प्रोसेस। देखिए यहाँ दिया है फ्रेंच रेवोल्यूशन। अब आप कहेंगे सर ये कहाँ मिलेगा, तो French revolution, socialism Europe and the Russian revolution, उसके बाद जो आपका दिया है Nazism and the rise of Hitler, और फिर दिया लाइवलीहुड इकोनॉमिक एंड सोसाइटी। तो मैं आपको बता दूं कि ये जो पूरा syllabus दिया है, पूरा का पूरा जो syllabus दिया है, ये पूरा syllabus दिया है क्लास नाइन्थ, यानी जो एन सी ई आर टी की जो बुक है क्लास नाइन्थ और टेन की, क्लास नाइन्थ और टेन की जो s.st यानी सोशल साइंस की जो बुक है, वही बुक पूरा आपको पढ़ना है। वही बुक सेम आपको जैसे बुक में है वही syllabus आपका यहाँ पे कॉपी कर दिया है। इस चीज़ को ध्यान दीजिएगा। तो मैं आपको बता दूं, जैसे आपका क्लास नाइन्थ में अगर आप, आप पढ़ाते होंगे या आपको पता होगा क्लास नाइन्थ में, तो उसमें आपको इकोनॉमिक्स में विलेज ऑफ पालमपुर है, इसके अलावा आपका the poverty as a challenge है, तमाम टॉपिक हैं। देखिए यहाँ पे the story of village Palampur, ये सब आपको क्लास नाइन्थ और टेन का जो s.st बुक है वही आपको पढ़ लेना है। अगर हिंदी मीडियम वाले हैं तो हिंदी मीडियम की आती वो बुक पढ़ लीजिएगा। इसके अलावा अगर इंग्लिश मीडियम से है तो इंग्लिश मीडियम की पढ़ लीजिएगा आप, और कुछ नहीं है। देखिए यहाँ पे two typical cases of poverty, poverty as seen by social science, poverty estimate, तो पूरा का पूरा ये जो है वो आपको ध्यान देना है s.st। और s.st खासकर ये नहीं कि आपका जो सब्जेक्ट है उसी में आपको पढ़ना है। जैसे चारों में से दो सब्जेक्ट आपने चूज किए हैं तो भाई आपने इकोनॉमिक्स या इकोनॉमिक्स या हिस्ट्री या हिस्ट्री या पॉलिटिक्स, तो ऐसा नहीं है कि आपको केवल उसी सब्जेक्ट में पढ़ना, नहीं, आपको चारों सब्जेक्ट जरूरी है। चारों सब्जेक्ट मतलब कि आपको इकोनॉमिक्स, जाग्रफी, पॉलिटी और हिस्ट्री, ये चारों सब्जेक्ट आपको पढ़ना पड़ेगा। और चारों सब्जेक्ट खासकर आपको पढ़ना क्या पड़ेगा, मैं फिर बता रहा हूँ कि जो क्लास नाइन्थ और टेंथ की s.st की बुक है वही आप मन से पढ़ डालिए, काफ़ी अच्छे से नोट्स बना के पढ़ डालिए, वहीं से सारे क्वेश्चन आएंगे। हाँ, इसकी जो लेवल है वो तो ट्वेल्थ लेवल है, लेकिन जो क्वेश्चन पूछेगा कॉन्सेप्ट बेस पे वो आपका ग्रेजुएशन लेवल तक भी जा सकता है। हालांकि syllabus यही है, ठीक है। तो जैसे आपने देखा syllabus भले यहाँ दिए, लेकिन क्वेश्चन कुछ ऐसे पूछता है, ऐसे लगता है यहाँ से पूछे नहीं, तो क्वेश्चन वहीं से रहता है। बशर्ते आप अगर कॉन्सेप्ट से पढ़े हैं, आपने अगर आपने समझ विकसित की है तो क्वेश्चन आप सॉल्व कर ले जाएंगे। तो यहाँ से हो गया पूरा आपका जो है मतलब s.st की पूरी की पूरी नाइन्थ और टेंथ की जो बुक है वही बुक पूरा आ रहा है। तो जो लोग पढ़ा रहे हैं, टीचिंग लाइन से जुड़े हैं, उनके लिए तो आसान है, लेकिन जो लोग नहीं पढ़ रहे हैं तो वो लोग हालांकि कहीं ना कहीं पढ़े ही होंगे, उन लोगों ने पढ़ा होगा। तो इसलिए एक बार फिर से सारा एनसीईआरटी की बुक जो है आपके पास होगी, उसको नोट्स बनाते हुए उस टॉपिक वाइज तैयारी करें। अब बात करें तैयारी कैसे करें सर, तो देखिए तैयारी के लिए आपको कुछ नहीं करना, मैं आपको बता दूँ जो सामान है, जो अस्सी नंबर का पेपर है, जो अस्सी नंबर का पेपर है, उस अस्सी नंबर के लिए जो आपका पहले इंग्लिश और हिंदी आ रहा है, तो मैं बता दूं हिंदी के लिए आप आदित्य पब्लिकेशन की बुक ले लीजिए जो आती है सामान्य हिंदी की आदित्य पब्लिकेशन की। इंग्लिश के लिए भी आपकी कोई ग्रामर की बुक ले लीजिए। और आपको बता दें इंग्लिश में जो टॉपिक है जैसे नाउन, प्रोनाउन, इन सब की जो है मतलब जो टॉपिक दिया है टॉपिक को देखिए फिर पढ़िए, टॉपिक को देखिए फिर पढ़िए, ऐसे तैयारी करिए, है ना। और जो बाकी आपका जो कंप्यूटर, बेसिक कंप्यूटर है, तो कंप्यूटर की कोई भी बुक आ जाती है छोटी सी, बहुत ज़्यादा दिमाग लगाने की जरूरत नहीं है, बेसिक नॉलेज आप तैयार कर लीजिए, जैसे रैम रोम क्या होता है, है ना, ये सारी चीज़ें।
आप तैयार कर लीजिए। और इसके अलावा जो आपकी इसके अलावा जो जीएस करंट अफेयर आप पढ़ते रहिए, है ना, करंट अफेयर पढ़ते रहिए। जब आपका एग्जाम आएगा तो उससे पहले आप करीब छः महीने की करंट अफेयर पढ़ लीजिएगा। और फिर उसके बाद जो है आपका जो पेडागोजी है, तो पेडागोजी में देखिए, पेडागोजी की जो आप देखेंगे कि जो आ, ये सीटेट की जो बुक हो, सीटेट की जो प्रीवियस ईयर जो क्वेश्चन है, अगर आप वही क्वेश्चन देख लेते हैं या केवीएस के जितने भी क्वेश्चन हो चुके हैं एग्जाम, उनके प्रीवियस ईयर के क्वेश्चन आप देख लीजिए, उसका सोल्यूशन देख लीजिए, वही पढ़ लीजिए तो आपका काम चल जाएगा। अदरवाइज पेडागोजी की इसकी भी एक बुक आती है, तो वो बुक जो है मैं यहाँ पे कोई आपको बुक नहीं बता रहा हूँ, उसके लिए आप देख लीजिएगा, वो आप पढ़ लीजिएगा। बाकी सब्जेक्ट के लिए मैंने बता दिया कि कैसे आपको तैयारी करनी है, तो आज से ही तैयारी करते करना शुरू कर दीजिए, क्योंकि ठंडी चल रही है तो ठंडी दो तरीके से आप तैयारी कर सकते हैं, या तो बिस्तर से तैयारी करें और या तो जो है आप, हाँ बात करते हैं कि जो तैयारी करिए तो एक मन से करिए, ऐसा नहीं कि फॉर्मेलिटी अदा करिए, क्योंकि भाई अगर आप फॉर्मेलिटी करते हैं सच टाइम आपके साथ भी ये फॉर्मेलिटी ही करेगा। तो अपनी तैयारी को बेहतर बनाइए और इस वैकेंसी में एक सीट अपना एक कंफर्म करिए, है ना। अगर आप तीनों चीज़ के एलिजिबल हैं, टीजीटी, पीजीटी और पीआरटी, तो तीनों के लिए अप्लाई करिए। हालांकि फ़ीस बहुत ज़्यादा है तो नो मैटर, सैलरी भी अच्छी है, अगर एक बार हो जाता है तो ये सब सारी चीज़ें हम भुला देंगे। खैर जो भी है, तो वीडियो आपको कैसा लगा कमेंट बॉक्स में ज़रूर कमेंट करके बताइए। Thank you, धन्यवाद।